सो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप प्रोबो एप्लीकेशन को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं और प्रोबो एप्लीकेशन को यूज़ करके आप लोग पैसे किस तरह से अर्न कर सकते हैं। तो गाइज यहां पर मैं आपको सबसे पहले तो बता देना चाहता हूं, प्रोबो एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें कि आप अपने ओपिनियन को दे सकते हैं और ओपिनियन को दे करके आप लोग इस एप्लीकेशन से अर्निंग कर सकते हैं। और गाइज आज के टाइम पर बहुत ही ज़्यादा लोग प्रोबो एप्लीकेशन का यूज़ कर रहे हैं, अपने ओपिनियन को शेयर कर रहे हैं और जब वो लोग अपने ओपिनियन को देते हैं उनका ओपिनियन बिल्कुल करेक्ट रहता है, सही ओपिनियन निकलता है, तो वहां से उनकी अर्निंग हो जाती है। तो गाइज अगर आप भी ओपिनियन देकर पैसे कमाना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आप सभी को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि आप भी किस तरह से प्रोबो एप्लीकेशन को यूज करेंगे, वहां पर आप लोग किस तरह से अपने ओपिनियन को देंगे और किस तरह से ओपिनियन को दे करके आपकी अर्निंग होगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइज प्रोबो एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए मैंने आप सभी को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने टेलीग्राम चैनल के लिंक को प्रोवाइड कर दिया है। आप लोग उस लिंक पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप सीधा मेरे टेलीग्राम चैनल पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। फिर मैंने आप सभी के लिए यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पर प्रोबो एप्लीकेशन के लिंक को प्रोवाइड किया है, तो आप लोग इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप अपने मोबाइल फ़ोन में प्रोबो एप्लीकेशन को यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद में आप अपने मोबाइल फ़ोन में प्रोबो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद में आप अपने मोबाइल फ़ोन में प्रोबो एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। जब आप अपने मोबाइल फ़ोन में प्रोबो एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर नीचे के साइड में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गेट स्टार्टेड। तो आप लोग गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर को एंटर करने का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको इस वाले बॉक्स में अपने मोबाइल नंबर को एंटर कर देना है और इसके बाद आपको गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। गेट ओटीपी के ऑप्शन पर आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सिम कार्ड पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आने के बाद में यहाँ पर इस वाले बॉक्स में ऑटोमेटिक ही फिल हो जाएगा और आपका ओटीपी यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। ओटीपी आपका जैसे ही वेरीफाई हो जाता है, अब आपके सामने referral code को एंटर करने का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको स्क्रीन पर जो मेरा referral code देखने को मिलता है उस referral code को आप लोग इस वाले बॉक्स में एंटर करेंगे और इसके बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करते ही जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे पंद्रह रुपये का यहाँ पर welcome bonus मिल चुका है। तो यहाँ पर क्या है, आपको पंद्रह रुपये का welcome bonus तभी मिलेगा जब आप मेरे referral code को यूज़ करेंगे। तो इसके बाद हम यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर मेरे सामने लैंग्वेज को सिलेक्ट करने का एक ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ पर हमें नीचे की साइड में बहुत सारी लैंग्वेजेस देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि यहाँ पर इंग्लिश है, हिंदी है, मराठी, गुजराती। तो इस एप्लीकेशन को आप जिस भी लैंग्वेज में यूज़ करना चाहते हैं, आपको लैंग्वेज जो अच्छे तरीके से आती है, जिसे आप लोग अच्छे से पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, उस लैंग्वेज को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे और इसके बाद कन्फर्म के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप यहाँ पर कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आप सीधा प्रोबो एप्लीकेशन के होम पेज पर आ जाएंगे और प्रोबो एप्लीकेशन का होम पेज आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर ऊपर के साइड में यहाँ पर प्रोबो एप्लीकेशन में कुछ कैटेगरीज देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि cricket है, क्रिप्टो है, न्यूज़ है। इसके अलावा इस वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे तो हमें नीचे तो हमें यहाँ पर और भी कैटेगरीज देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि फुटबॉल है, यूट्यूब है, चीज़ है, कबड्डी है और स्टॉक्स है। तो तो प्रोबो एप्लीकेशन में हमें ये सारी कैट तो प्रोबो एप्लीकेशन में हमें ये सारी कैटेगरीज मिल जाती हैं जिन कैटेगरीज में हम अपने ओपिनियन को दे सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर प्रोबो एप्लीकेशन से पैसे कमाने के लिए यहाँ पर आपको जो भी कैटेगरीज दी गई हैं, इन कैटेगरीज के अंदर जो ट्रेंड चलते हैं, जो भी आपको इवेंट्स देखने को मिलते हैं, उन इवेंट्स और ट्रेंड के अंदर आपको अपने ओपिनियन को देना होता है। अगर आपका ओपिनियन बिल्कुल करेक्ट निकलता है, सही निकलता है, तो आप यहाँ से उसे जो है विन कर जाते हैं और आपके यहाँ पर अर्निंग होती है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें ऊपर की साइड में कैटेगरीज कौन कौन सी देखने को मिलती हैं वो तो मैंने आपको बता दी। नीचे की साइड में हम थोड़ा सा स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर हमें ट्रेंडिंग नाउ का एक सेक्शन देखने को मिलेगा। तो ट्रेंडिंग के तो यहाँ पर क्या है, ट्रेंडिंग में जो न्यूज़ चल रही होंगी, जो भी कैटेगरीज ट्रेंडिंग में चल रही होंगी, वो सभी आपको यहाँ पर ट्रेंडिंग वाले सेक्शंस में देखने को मिल जाएंगी। जैसे कि बिटकॉइन है, यूट्यूब है, इसके अलावा आपको यहाँ पर जो है जो भी न्यूज़ है वो ट्रेंडिंग में जो भी चल रही हैं उनकी कैटेगरीज आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर आप ट्रेंडिंग न्यूज़ में अपने ओपिनियन को देना चाहते हैं तो आप इनमें से कोई भी कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि अगर आप यहाँ पर बिटकॉइन को सिलेक्ट करेंगे, बिटकॉइन को सिलेक्ट करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से बिटकॉइन की जो भी न्यूज़ होगी तो वो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पर आप लोग अपने ओपिनियन को बिटकॉइन के न्यूज़ में दे सकते हैं और पैसे आप लोग यहाँ से अर्न कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे के साइड में आपको और भी न्यूज़ देखने को मिल जाएंगी। तो अगर आप चाहें तो इन न्यूज़ को पढ़ करके और अगर आपको ओपिनियन लगता है कि हमें इन इस न्यूज़ में ओपिनियन देना चाहिए तो आप यहाँ पर अपने ओपिनियन को यस या फिर नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके दे सकते हैं। तो गाइज चलिए अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि यहाँ पर आपको जो कैटेगरीज देखने को मिल जाती हैं तो इन कैटेगरी में आप लोग किस तरह से किसी भी ट्रेंड में, किसी भी इवेंट में आप अपने ओपिनियन को किस तरह से देंगे और आप यहाँ से पैसे किस तरह से कमाएंगे और आप यहाँ से अर्निंग किस तरह से करेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर हमें जो कैटेगरीज देखने को मिल जाती हैं, cricket है, क्रिप्टो है, न्यूज़ है और फुटबॉल है, यूट्यूब है। तो इन कैटेगरीज के अंदर जिन कैटे तो इन सभी कैटेगरीज के अंदर तो इन सभी कैटेगरीज में से जो भी कैटेगरीज के बाद तो यहाँ तो गाइज यहाँ पर आपको जो भी कैटेगरीज देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि cricket, क्रिप्टो, न्यूज़ या फिर जो भी आपको नीचे और भी कैटेगरीज देखने को मिलती हैं, तो इन कैटेगरी में सबसे अच्छी नॉलेज आपको जिस भी कैटेगरी में हो तो उस कैटेगरी को आप लोग यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि मुझे यहाँ पर यूट्यूब और स्टॉक्स के बारे में कुछ नॉलेज है, हमें थोड़ी जानकारी है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर यूट्यूब वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। यूट्यूब की कैटेगरी को मैंने यहाँ पर जैसे ही सेलेक्ट किया है, सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर जो है मेरे सामने जो एक्टिव इवेंट्स होंगे वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्टिव इवेंट्स में मुझे यहाँ पर एक ही इवेंट देखने को मिलता है जो कि यहाँ पर सौरभ जोशी जो यूट्यूबर हैं उनके चैनल से रिलेटेड है। इस टाइम जो है एक इवेंट हमें देखने को मिलता है, लेकिन जब आप लोग किसी और टाइम यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे के साइड में और भी बहुत सारे इवेंट्स देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोग किसी भी इवेंट में अपने ओपिनियन को दे करके आप लोग यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर इस टाइम मुझे सौरभ जोशी के यूट्यूब चैनल से रिलेटेड मुझे एक इवेंट देखने को मिल रहा है, तो हम इसमें ओपिनियन अपना किस तरह से देंगे। तो सौरभ जोशी ने अपनी तो सौरभ जोशी ने अपने यूट्यूब चैनल पर अपनी एक वीडियो को अपलोड किया है जिसका टाइटल रखा है हंड्रेड माई स्टेरी बॉक्सेस। और यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि ये जो वीडियो है, video to cross 2.73 million views at 12 AM। तो यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि सौरभ जोशी ने ये जो वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है, क्या ये वीडियो 12 बजे तक 2.73 मिलियन व्यूज़ को क्रॉस कर पाएगी या फिर नहीं कर पाएगी। तो अगर आपको लगता है कि ये वीडियो क्रॉस कर जाएगी 2.73 मिलियन व्यूज़, तो आप लोग यहाँ से यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो बारह बजे तक 2.73 मिलियन व्यूज़ क्रॉस नहीं कर पाएगी, तो आप यहाँ से नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। नो में आप लोग अपने ओपिनियन को देंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यूट्यूब पर जाते हैं और यूट्यूब पर जाने के बाद में हम सौरभ जोशी के चैनल को सर्च कर लेते हैं। इसके बाद हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे की साइड में आते हैं। नीचे आने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं जो टाइटल हमने प्रोबो एप्लीकेशन में पढ़ा था सेम वही टाइटल जो है हमें इस वीडियो में देखने को मिल रहा है और ये वीडियो वही है जो हमें प्रोबो एप्लीकेशन में इवेंट्स देखने को मिल रहा था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइम इस वीडियो पर जो व्यूज़ हैं 8.4 लाख हैं, यानी कि समथिंग जो है साढ़े आठ लाख के आसपास अभी व्यूज़ हैं। और यहाँ पर अगर हम इवेंट्स में आकर के चेक करेंगे तो यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि ये जो वीडियो है, क्या ये वीडियो 12 बजे तक 2.73 मिलियन व्यूज़ को क्रॉस कर लेगी या फिर नहीं कर पाएगी। तो अगर आपको लगता है कि 12 बजे तक ये वीडियो 2.73 मिलियन व्यूज़ को कंप्लीट कर लेगी तो आप यहाँ पर यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर जो है आपको प्राइस का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप चाहें तो इसके प्राइस को यहाँ से डिक्रीज़ कर सकते हैं और इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पर क्वांटिटी का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। क्वांटिटी में आप यहाँ पर कितने क्वांटिटी में यहाँ पर अपने ओपिनियन को देना चाहते हैं, जैसे कि अभी अगर एक क्वांटिटी अगर हम लेते हैं तो हमें नौ रुपये इसमें लगाने होंगे और अगर हम चाहें तो हम यहाँ से जो है अपनी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं और फिर हमें यहाँ पर ज़्यादा रुपये ओपिनियन के लिए देने होंगे। तो हम यहाँ पर जो है क्वांटिटी में एक ही रखते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर हम यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करने पर क्वांटिटी में एक सिलेक्ट करने के बाद में इसमें अगर हम नौ रुपये लगाएंगे और अगर ये वीडियो जो है बारह बजे तक क्रॉस कर जाती है 2.74 मिलियन व्यूज़ को, तो हमें टेन रुपीज़ की अर्निंग हो जाएगी, टेन रुपीज़ हमें मिल जाएंगे। अगर हम यहाँ पर नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं, हमें लगता है कि ये वीडियो बारह बजे तक 2.73 मिलियन व्यूज़ को क्रॉस नहीं कर पाएगी, नो वाले ऑप्शन को हम सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर क्वांटिटी आप लोग जितनी रखना चाहते हैं, आप इसमें जितने भी रुपए लगाना चाहते हैं उसके हिसाब से आप यहाँ पर अपनी क्वांटिटी को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर हम यहाँ पर दो रुपये लगाते हैं और ये वीडियो जो है क्रॉस नहीं कर पाती है अगर 2.73 मिलियन व्यूज़ को 12 बजे तक, तो हमें यहाँ पर टेन रुपीज़ की अर्निंग हो जाएगी। अब जैसे कि मुझे लगता है कि ये वीडियो जो है क्रॉस कर लेगी 2.73 मिलियन व्यूज़ को, तो हम यहाँ पर यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर हम यहाँ पर क्वान्टिटी को एक ही रखेंगे। क्वांटिटी को एक रखने के बाद में हम यहाँ पर स्वाइप फॉर यस वाले ऑप्शन को क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो ऑर्डर है वो प्लेस हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ से बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ पर हमें नीचे के साइड में पोर्टफोलियो का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो हम पोर्टफोलियो के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
पोर्टफोलियो के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर हमें पोर्टफोलियो में जो जिस वीडियो पर हमने अपना ओपिनियन दिया था वो वीडियो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगी और जो पैसे हमने इसमें इन्वेस्ट किए हैं उसके जो भी करंट प्राइस चल रहा होगा वो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो अब हमें यहाँ पर जो है बारह बजे तक वेट करना है। वेट करने के बाद में अगर वीडियो क्रॉस कर जाती है 2.73 मिलियन व्यूज़ को तो हमारा ओपिनियन करेक्ट रहेगा और हमारी यहाँ पर अर्निंग हो जाएगी। और अगर बारह बजे तक 2.73 मिलियन व्यूज़ को ये वीडियो क्रॉस नहीं कर पाती है तो हमें यहाँ पर लॉस होने वाला। तो गाइज इस तरह से आपको यहाँ पर जितनी भी प्रोबो एप्लीकेशन में कैटेगरीज देखने को मिलती हैं तो इन सभी कैटेगरीज में आपको जिस भी कैटेगरी के बारे में अच्छे से नॉलेज है आप लोग उसी कैटेगरी को सिलेक्ट करके उसी कैटेगरी में आप अपने ओपिनियन को दें। जैसे कि cricket है और क्रिप्टो है और न्यूज़ है। अगर आपको cricket के बारे में अच्छी नॉलेज है, आपको cricket के बारे में अच्छी जानकारी है तो आप लोग cricket वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर cricket के जितने भी इवेंट्स चल रहे होंगे, जितने भी ट्रेंड चल रहे होंगे, वो यहाँ पर आपको सभी देखने को मिल जाएंगे। तो आप इनमें से किसी भी इवेंट को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में आप यहाँ पर अपने ओपिनियन को देंगे कि यहाँ पर आपसे जो क्वेश्चन किया गया है कि क्या ऐसा होगा। अगर आपको लगता है कि हाँ ऐसा ही होगा तो आप लोग यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, ऐसा नहीं होगा तो आप नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। यस या फिर नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप यहाँ पर जो है अपने ओपिनियन को दे करके अर्निंग करेंगे। इसी तरह से आपको यहाँ पर और भी कैटेगरी देखने को मिल जाएंगी, तो आप इनमें से किसी भी कैटेगरी को सिलेक्ट करके यहाँ पर जो है अपने ओपिनियन को दे सकते हैं। अब गाइज यहाँ पर प्रोबो एप्लीकेशन में पैसे कमाने का आपको दूसरा तरीका भी और मिल जाता है। तो यहाँ पर क्या है, नीचे की साइड में आपको रिवॉर्ड्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप लोग रिवॉर्ड्स के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। रिवॉर्ड्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आप इनके जो है इनवाइट वाले प्रोग्राम में आ जाएंगे, रेफर वाले प्रोग्राम में आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं अगर आप किसी भी पर्सन को प्रोबो एप्लीकेशन को रेफर करते हैं तो आपको प्रोबो एप्लीकेशन को रेफर करने पर यहाँ पर दो सौ रुपये की अर्निंग होने वाली है। अब यहाँ पर ये चेक कर लेते हैं कि हमें यहाँ पर दो सौ रुपये यहाँ पर किस तरह से प्रोबो एप्लीकेशन को रेफर करने पर मिलेंगे, इनकी टर्म्स एंड कंडीशन क्या है और रेफर करने पर इनके रूल्स क्या हैं। तो हम थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे की साइड में आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पर इनके जो भी रेफर से रिलेटेड रूल्स हैं वो हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो प्रोबो एप्लीकेशन को रेफर करने के लिए आपको नीचे के साइड में इनवाइट now का एक ऑप्शन दिया गया है। आप लोग इनवाइट now के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप सीधा अपने फ़ोन के व्हाट्सएप में रीडायरेक्ट हो जाएंगे। जिस भी पर्सन को आप प्रोबो एप्लीकेशन को रेफर करना चाहते हैं उसके नंबर पर आप प्रोबो एप्लीकेशन को लिंक को सेंड कर देंगे। सेंड करने के बाद में आपका फ्रेंड या फिर जिस भी पर्सन को आपने इसके लिंक को शेयर किया है उस लिंक पर वो क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद में अपने मोबाइल फ़ोन में प्रोबो एप्लीकेशन को डाउनलोड करेगा, इंस्टॉल करेगा और फिर मोबाइल नंबर से साइन अप के प्रोसेस को कंप्लीट करेगा। साइन अप के प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद में उसमें जो है कम से कम एक अपने ओपिनियन को जैसे ही दे देता है। अब एक ओपिनियन को जैसे ही वो पर्सन दे देता है तो आपको यहाँ पर दो सौ रुपये की अर्निंग हो जाएगी और जो पैसे आपके यहाँ पर प्रोबो एप्लीकेशन के वॉलेट में आपको रिसीव हो जाएंगे। और इसके साथ ही आप लोग जिस भी किसी भी पर्सन को रेफर करेंगे, जितने भी लोगों को आप लोग रेफर करेंगे वो लोग जितने भी इसमें ओपिनियन दे करके पैसे कमाएंगे, जितना भी उन्हें प्रॉफिट होगा तो उनके प्रॉफिट में से आपको वन परसेंट की कमीशन यहाँ पर लाइफ टाइम मिलती रहेगी।
तो इस तरह से अगर आप चाहें तो प्रोबो एप्लीकेशन को इनवाइट करके, रेफर करके भी बहुत ही अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। चलिए गाइज अब हम आ जाते हैं इस एप्लीकेशन के होम पेज पर। होम पेज पर आने के बाद गाइज अब हम बात कर लेते हैं कि प्रोबो एप्लीकेशन से आप लोग जो भी पैसे कमाएंगे, जो भी आप लोग पैसे अर्न करेंगे, उन पैसों को आप अपने बैंक अकाउंट में किस तरह से विड्रॉ करेंगे। तो उन पैसों को अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ करने के लिए आपको ऊपर के साइड में वॉलेट का एक ऑप्शन दिया गया है। आप लोग वॉलेट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। वॉलेट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपके वॉलेट का जो बैलेंस होगा आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर डिपॉजिट का एक ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर साइड में डिपॉजिट करने के लिए रिचार्ज का ऑप्शन दिया गया है। तो अगर आप प्रोबो एप्लीकेशन में अपने ओपिनियन को लगाने के लिए इसमें पैसे ऐड करना चाहते हैं तो आप रिचार्ज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। रिचार्ज के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में अब जितने भी रुपए आप प्रोबो एप्लीकेशन में ऐड करना चाहते हैं तो उस अमाउंट को आप यहाँ पर इस वाले बॉक्स में एंटर करेंगे। इसके बाद आप रिचार्ज के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। रिचार्ज के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने यूपीआई के जो एप्लीकेशंस होते हैं जैसे कि फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे, वो सभी आ जाएंगे। तो आप इनमें से किसी भी एप्लीकेशन तो आप इनमें से किसी भी यूपीआई एप्लीकेशन का यूज़ करके यहाँ पर जो है इन पैसों को ऐड कर लेंगे। अब इसके बाद आपको यहाँ पर बिनिंग वाला एक ऑप्शन देखने को मिलता है। तो जो भी पैसा आप लोग प्रोबो एप्लीकेशन से कमाएंगे, जो भी आपकी अर्निंग होगी, वो सभी पैसे आपको यहाँ पर बिनिंग वाले ऑप्शन में देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पर जो पैसे आप लोग बिनिंग करेंगे, जो पैसे कमाएंगे, उन पैसों को विड्रॉ करने के लिए आपको यहाँ पर विड्रॉ का एक ऑप्शन दिया गया है। तो आप लोग विड्रॉ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। विड्रॉ के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में अब यहाँ पर आपको विड्रॉ करने से पहले सबसे पहले अपनी एक केवाईसी कंप्लीट करनी होगी। तो केवाईसी आप लोग यहाँ पर अपने पैन कार्ड से कर सकते हैं। तो पैन कार्ड में आपका जो नेम है उस नेम को आप इस वाले बॉक्स में एंटर करेंगे। इसके बाद इस वाले बॉक्स में आप अपने पैन कार्ड के नंबर को एंटर करेंगे। यहाँ पर इस वाले बॉक्स में आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को एंटर करेंगे और इसके बाद आप लोग कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू के ऑप्शन पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आपके पैन कार्ड से आपकी केवाईसी यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाएगी। केवाईसी आपकी यहाँ पर जैसे ही सक्सेसफुल हो जाती है, सक्सेसफुल केवाईसी होने के बाद में आपके वॉलेट में, आपके विनिंग्स में जो पैसे पड़े होंगे उन पैसों को आप लोग विड्रॉ के ऑप्शन पर क्लिक करके अपने बैंक अकाउंट में इन पैसों को बहुत ही आसानी से ट्रांसफर कर सकते हैं। तो गाइज इस तरह से आप लोग प्रोबो एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। प्रोबो एप्लीकेशन में आप ओपिनियन को अपने दे करके आप लोग अर्निंग कर सकते हैं। और अगर आप प्रोबो एप्लीकेशन से फ्री में पैसे कमाना चाहते हैं तो आप प्रोबो एप्लीकेशन को अपने फ्रेंड, फैमिली या फिर किसी भी अदर पर्सन को रेफर करके बहुत ही अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं।